बक्सर के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के इटाढ़ी रोड में आज सुबह अनियंत्रित ट्रैक्टर की चपेट में आने से बाइक सवार युवक की मौत हो जाने के बाद लोग आक्रोशित होकर ट्रैक्टर को आग के हवाले कर दिया। युवक की मौत के बाद नाराज ग्रामीणों ने सड़क जाम कर घंटों बवाल किया। उपद्रवियों ने सड़क पर मौजूद दो ट्रैक्टर को आग के हवाले कर दिया। आग लगने के कारण ट्रैक्टर धू धू कर जलने लगा। सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने उपद्रवियों को किसी तरह शांत किया और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। मृतक की पहचान मुफस्सिल थाना क्षेत्र के लालगंज निवासी संजय यादव के रूप में की गई है। बताया जा रहा है कि मृतक संजय यादव बक्सर से लालगंज आ रहा था, तभी वह अनियंत्रित ट्रैक्टर की चपेट में आ गया और हादसे में संजय को अपनी जान गंवानी पड़ी। आपको एक बार फिर से बता दें कि बक्सर के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के इटाढ़ी रोड में आज सुबह अनियंत्रित ट्रैक्टर की चपेट में आने से बाइक सवार युवक की मौत हो जाने के बाद लोग आक्रोशित होकर ट्रैक्टर को आग के हवाले कर दिया है। युवक के मौत के बाद नाराज ग्रामीणों ने सड़क पर कई घंटों तक बवाल किया है। उपद्रवियों ने सड़क पर मौजूद दो ट्रैक्टर को आग के हवाले कर दिया।
हो चाहे पदाधिकारी हो, ऐसे घटनाओं पर तीन घंटा हो गया। आया अभी तक यहाँ कोई भी मतलब कि ना सौ गाड़ी आई तीन घंटा में, ना बीडीओ साहब कितने नींद में सोए हुए हैं। अब ऐसे स्थिति में जनता को क्या करना चाहिए, ये किसके लिए बैठे हुए हैं?
मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए बक्सर के सदर अस्पताल भेज दिया है। बक्सर से खुलासा के लिए अजय राय की रिपोर्ट।